Hello everyone, welcome to my secret recipe corner. आज हम बनाएँगे Chinese sauce pasta. Pasta एक ऐसी चीज़ है जो बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को पसंद होता है। आज मैं आपको एक नए तरीके का pasta बनाना बताऊँगी, चाइनीज़ pasta. ये जितना सुनने में अच्छा लग रहा है उतना ही खाने में भी और भी मज़ेदार है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। Chinese sauce pasta बनाने के लिए मैंने एक बाउल pasta लिया है। ये मैंने स्पाइरल शेप pasta लिया है। एक बड़े साइज़ की शिमला मिर्च कट कर ली है। ये देखिए मैंने इस तरह से स्क्वायर शेप में कट किया है शिमला मिर्च को। दो मीडियम साइज़ के प्याज कट किए हैं, ये भी मैंने इसी तरह से छोटे छोटे स्क्वायर पीसेज में कट किए हैं। दो हरी मिर्च स्लिट कर ली है और चार पांच लहसुन की कलियों को छोटा छोटा चॉप कर लिया है। लहसुन Chinese Sauce Pasta में एक मेन इंग्रेडिएंट होता है। अब हम सबसे पहले pasta बॉईल करेंगे। pasta बॉईल करने के लिए हम एक कंटेनर में काफ़ी सारा पानी लेंगे और इसे बॉईल होने के लिए रख देंगे। अब हम इसमें डालेंगे वन टीस्पून नमक और वन टीस्पून घी। घी हम इसलिए डालते हैं जिससे pasta चिपके ना और वो खिला खिला बने, और इसे चला देंगे। पानी में उबाल आ गया है। अब हम इसमें pasta डालेंगे और पास्ते को पानी में आठ दस मिनट के लिए उबलने देंगे। पास्ते को हमें अस्सी परसेंट तक पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाना है। और बीच-बीच में pasta को एक दो बार चलाते रहेंगे। आठ दस मिनट हो गए हैं और pasta को जितना पकाना है ये उतना पक गया है। अब मैं आपको इसे काट कर दिखाती हूँ। देखिए अस्सी परसेंट तक पक गया है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। pasta छानने के लिए अब ऐसी छन्नी लेंगे और इसे छान लेंगे। अब इसके ऊपर डालेंगे थोड़ा सा ठंडा पानी ताकि इसकी गर्माहट कम हो जाए और ये ज़्यादा ना पक पाए। अब हम पास्ते को साइड में रखेंगे और एक कढ़ाई लेंगे। इसमें डालेंगे वन टेबल स्पून ऑयल और इसे गर्म होने देंगे। ऑयल गर्म हो गया है। अब हम डालेंगे इसमें बारीक कटा हुआ लहसुन। लहसुन को हमें ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, बस हल्का सा ही ब्राउन करना है। लहसुन लाइट ब्राउन हो गया है। अब इसमें डालेंगे स्लिट की हुई हरी मिर्च। अगर आपको हरी मिर्च इस तरह से पसंद ना हो तो आप इसे चॉप करके भी डाल सकते हैं। साथ ही डालेंगे इसमें कटी हुई प्याज और शिमला मिर्च।
इन्हें हम ओवर कुक नहीं करेंगे, बस हल्का सा सॉफ्ट होने तक कुक करेंगे। जब हम चाइनीज़ डिश बनाते हैं तो हमें वेजिटेबल्स ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करनी होती हैं। अब हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे और इन्हें ढककर दो मिनट के लिए कुक होने देंगे। दो मिनट हो गए हैं, अब हम वेजिटेबल्स को चेक करेंगे। वेजिटेबल्स हल्की सॉफ्ट हो गई हैं। अब हम डालेंगे इसमें one tablespoon tomato sauce, one tablespoon chilli sauce और one tablespoon soya sauce. Soya sauce Chinese dish में ज़रूर डाला जाता है और इसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है। और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसमें डालेंगे हाफ़ टी स्पून शुगर। ये सभी फ्लेवर्स को अच्छे से बैलेंस करने के लिए है। और हाफ़ टी स्पून विनेगर डालेंगे। अगर आपके पास ये ना हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। ध्यान रहे नमक हमने पहले भी ऐड किया था। और इन्हें एक मिनट के लिए पका लेंगे। अब लेंगे वन टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर और आधा कप पानी डालकर इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें कोई भी लम्स नहीं होने चाहिए। इससे सॉस अच्छे से क्रीमी और थिक हो जाएगी। कॉर्नफ्लोर के घोल को वेजिटेबल्स और सॉस के मिक्सचर के ऊपर डालेंगे और तब तक पकाएँगे जब तक ये गाढ़ी ना हो जाए और कॉर्नफ्लोर का कच्चापन ना निकल जाए। अब इसमें उबाल आने का वेट करेंगे। ये देखिए इसमें उबाल आ गया है और इसका कलर भी बहुत सुंदर सा आया है, एकदम डार्क। इसकी कंसिस्टेंसी ना तो हमें बहुत ज़्यादा गाढ़ी रखनी है और ना ही बहुत ज़्यादा पतली रखनी है। pasta सॉस अच्छे से पक गया है। जब ये इस स्टेज पर होगा तब इसमें डालेंगे pasta और इसे मिक्स करेंगे और चलाते रहेंगे जब तक ये अच्छे से लिपट ना जाए इस फ्लेवरफुल सॉस के साथ। सॉस के साथ पास्ते को हम थोड़ी देर ही पकाएँगे, इसीलिए हमने पास्ते को 80 परसेंट तक ही पकाया था। ये बाद में भी पकता है तो जिससे ये ओवर कुक ना हो। pasta बनकर रेडी है। अब हम इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे। ये देखिए pasta कितना खिला खिला बना है। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Secret Recipe Corner को सब्सक्राइब कीजिए।